हेलो फ्रेंड, वेलकम. मैं उम्मीद करूँगा कि आप सब लोग ठीक से होंगे। मेरा जो मुद्दा है वो लीगल इशू से मुद्दा है। आप लोगों ने तीन शब्द सुना होगा। एक सुना होगा ऑर्डर, एक सुना होगा डिक्री, एक सुना होगा जजमेंट। तीनों आपने सुना होगा, ऑर्डर, डिक्री, जजमेंट। ऑर्डर किसे कहते हैं, डिक्री किसे कहते हैं, जजमेंट किसे कहते हैं। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जजमेंट वो होता है जो कोर्ट स्टेटमेंट डिक्री का और ऑर्डर का, दोनों का स्टेटमेंट जो है एडजुडिकेट करता है, वो जजमेंट होता है। यानी कि अगर हम सीपीसी यानी कोर्ट सिविल प्रोसीजर में देखेंगे तो उसमें कहता है कि judgment means the statement given by the जज of the ground of a decree और ऑर्डर। जो उसका ग्राउंड है और स्टेटमेंट का, कौन सा स्टेटमेंट, डिक्री या ऑर्डर का। ऑर्डर कहाँ है तो हम समझेंगे ऑर्डर्स किसे कहते हैं। तो ऑर्डर को जो है सेक्शन 2 के 14 में formal expression of any decision of a civil court which is not decree. अगर न्यायालय किसी भी मुकदमे में, किसी भी एप्लीकेशन में जब कोई आपत्ति या कुछ जो चीज़ें आ जाती है तो वहाँ क्या होता है कि उसको डिसाइड कर देता है और प्रत्येक आदेश जो है वो डिक्री नहीं होता है। डिक्री हम समझने के लिए हमको जो है CPC order two, sorry section two, two में हम देखेंगे डिक्री किसे कहते हैं। टू टू में अगर हम देखेंगे तो डिक्री आपको दिखाई देगा तीन तरह से, decree, preliminary decree, final decree, partly preliminary decree, partly final decree. एक आपने सुना होगा डीम्ड डिक्री। डीम्ड डिक्री लगता तो है कि वो डीम्ड डिक्री है जो आपकी एक आदेश की भांति, एक डिक्री की भांति होता है। ये लगता है कि यार ये डीम डिक्री है तो बिल्कुल वो डीम डिक्री नहीं होता है, वो डिक्री की भांति होता है और उसे हम डीम डिक्री कहते हैं, जो order 21, rule 58, 144 restitution of conjugal rights, आपको ऑर्डर 21 रूल 1 टू 101 वहाँ पर वो डिफाइन किया गया है। तो दोस्तों मैं डिक्री की बात कर रहा हूँ, तो डिक्री की जो कंटेक्स्ट है अगर हम देखेंगे तो इसमें कहता है कि to decree means the formal explanation of an adjudicate with so far as regard for the expression of conclusive determine the right of the parties with regard to all or any of the matter controversy in the suit and may be either primary or finally. It shall be deemed include the rejection of a plaint and the determine of any question within section 144, but shall not include a any adjudicate from which the an appeal lies as an appeal from an order. कहने का मुराद ये है कि डिक्री की जो इसेंशियल ग्राउंड्स हैं, पहले कि कोई भी जो उसका एडजुडिकेशन करना होता है पार्टी के अधिकार का, एक सूट होता है और उस सूट में दोनों पक्षकारों को सुना जाता है और न्यायालय एडजुडिकेट करता है और न्यायालय जो कोई उस सूट में डिस्प्यूटेड क्वेश्चंस होते हैं, जो जो राइट डिस्प्यूटेड क्वेश्चन होते हैं वो पैदा होते हैं, उनका जो है क्या करता है, पक्षकारों के जो अधिकार होते हैं, पक्षकारों के जो पार्टीज के जो राइट होते हैं, उनका वो डिटरमाइन करता है, अवधारण करता है, व्याख्या करता है और वो न्याय निर्णय यानी एक्सक्लूसिव प्रूफ के तहत जो है वो डिक्री देता है। यानी किसी के एक मुकदमे में किसी की हक हुकूक को तय करने के लिए जो कंपिटेंट न्यायालय होता है, जो सक्षम न्यायालय होता है, जिसका वो सुनने का वो अधिकार रखता हो, वो न्यायालय उस मामले में जो सुन रहा है और सुनने के पश्चात पक्षकारों के अधिकारों का जो हुकूक को तय करना है और उसके जो आ, कोई क्वेश्चन पैदा होता है, जो विवादास्पद क्वेश्चन होता है वो पैदा होता है, तो उसको जो है डिटरमाइन करके जो है डिक्री पारित करता है। उसे कहा जाते हैं डिक्री। एक डिक्री प्रारंभिक डिक्री होती है और एक होती है फाइनल डिक्री। तो मैं प्रारंभिक डिक्री पर बात करता हूँ तो प्रारंभिक डिक्री के बारे में आप जानते हैं कि प्रीलिमिनरी डिक्री कहाँ कहाँ होती है और वह प्रीलिमिनरी डिक्री जैसे कि कब्जा से संबंधित हो, किराया से संबंधित हो, मेंस प्रॉफिट के संबंधित हो, एडमिनिस्ट्रेटिव सूट हो, प्री एम्पशन का सूट हो, पार्टनरशिप डिसोल्यूशन का सूट हो, एजेंट और टेनेंट का सूट हो, प्रॉपर्टी का पार्टीशन का सूट हो, या प्रॉपर्टी का पोजीशन का सूट हो, या फोरक्लोजर हो, या मॉर्गेज हो, या रिडप्शन मॉर्गेज हो, तो ऐसे मामले में जो है प्रिलिमिनरी डिक्री होता है। वो फाइनल डिक्री नहीं होता है कि प्रारंभिक सुनवाई में किसी मामले को निस्तारण करने के लिए एक डिक्री पारित की जाती है, उसे कहा जाता है प्रारंभिक डिक्री। बाद में वो जो है फाइनल हो जाती है, जब पक्षकारों को सुनने बाद में साप्ताहिक कर दिया जाता है तो वो फाइनल डिक्री के अकॉर्डिंग हो जाती है। यानी फाइनल डिक्री में क्या है, वाद को जो है सूट को पूरा तरह से उसका जो है डिस्पोजल कर देता है, तो उसे कहा जाता है कि ये प्रारंभिक डिक्री है, वो फाइनल डिक्री है। प्रारंभिक डिक्री और, और यानी प्रिलिमिनरी डिक्री और फाइनल डिक्री में अंतर क्या है? तो प्रारंभिक जो डिक्री होता है इस बात का उसमें डिटरमाइन किया जाता है कि किया जाता है क्या क्या जाना चाहिए, यानी इस बात का कोई डिटरमाइन करता है क्या क्या जाना चाहिए। यानी अंतिम डिक्री जो है प्रारंभिक डिक्री का जो है उसे जो प्राप्त होता है, उसके जो रिजल्ट होते हैं वो पहले मिल जाता है, उसका उल्लेख होता है प्रारंभिक डिक्री। और प्रारंभिक डिक्री जो है अंतिम डिक्री पर निर्भर नहीं होता है। जो प्रारंभिक डिक्री होती है वो अंतिम डिक्री पर निर्भर नहीं होता है। प्रारंभिक डिक्री पहले दी जाती है, अंतिम डिक्री बाद में दी जाती है, ये कहा जाता है। अब समझौते के आधार पर भी डिक्री पारित की जाती है। अगर पक्षकार में समझौता हो जाता है तो समझौता के अकॉर्डिंग जो भी डिक्री पारित कर दिया जाता है, बशर्ते वो उसमें जो है दुर्संधि कपट ना हो। अब दोस्तों कि अब एक होता है डिक्री होता है, एक ऑर्डर होता है। डिक्री और ऑर्डर में अंतर क्या होता है? तो डिक्री में हमने आपको बताया डिक्री ऐसे न्याय निर्णय है जो विवादग्रस्त विषयों का जो है सभी या किन्हीं पक्षकारों के अधिकारों का क्या है वो डिटरमाइन करता है। और ऑर्डर होता है कि औपचारिक रूप से या अभिव्यक्ति दीवानी न्यायालय का ऐसे निर्णय जो डिक्री नहीं होता है।
डिक्री पक्षकारों को अधिकारों का जो है डिटरमाइन किया जाता है और आदेश में पक्षकारों को अधिकारों का जो है डिटरमाइन भी हो भी सकता है और नहीं भी। डिक्री प्रारंभ वाद पत्र के प्रस्तुतिकरण द्वारा आरंभ कर दिया जाता है और आदेश वाद से प्रारंभ हो सकता है और नहीं भी। डिक्री प्रारंभिक और अंतिम दो प्रकार के हो सकती हैं। आदेश ऐसा कोई प्रकार का कोई अंतर नहीं होता है। तो मैंने डिक्री के बारे में आपको रूबरू करा कि डिक्री क्या चीज़ होती है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करूँगा कि आप सब हमारे साथ जुड़े रहें। मैं लीगल अपडेट आपको देता रहूँगा।